अगली दिशा है agni kon. Agni kon पे फिर ठहरना पड़ेगा थोड़ा देर तक, क्योंकि इस vastu दोष की वजह से बहुत लोग परेशान हो जाते हैं। अगर एक vastu दोष हुआ ना तो लाइफ की लगती है जैसे कि सब कुछ बर्बाद हो गया। थोड़ा सा मैं इसके बारे में डिटेल लिख देता हूं आपको। अग्नि लिख दिया हूं मैं। फाइव एलिमेंट के साइकिल में मैंने बताया था अग्नि तत्व को डिस्ट्रॉयर कौन है? जल तत्व। अगर आपको याद ना हो फिर से वापस पीछे जाके पढ़िए, आपको दोबारा देख के समझिए कि कौन सा एलिमेंट किसको डिस्ट्रॉय करता है। agni kon का बहुत बड़ा रोल है, इंपॉर्टेंट रोल है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ कैश, जो कि आज की सबसे बड़ी जरूरत है, कैश का लिक्विडिटी और फ्लो बना रहना आज की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है। हर आदमी लाइफ में तरक्की करना चाहता है, उसके लिए बैंक से लोन लेता है, लोगों से कर्ज से पैसा उठाता है कि बिजनेस में लगाएंगे और ग्रो करेंगे, और वहां पे अगर agni kon डेड हो गया तो फ्लो रुक जाएगा। जब फ्लो रुकेगा तो पैसे की कमी आएगी, फैक्ट्री में, घर में, ऑफिस में कमी होगी। फिर क्या करेगा? फिर जाके लोन उठा के लाएगा कि अच्छा यहाँ पे लगता है दिक्कत आ गया था, और कैश लगाएंगे तो और सक्सेस करेंगे। फिर वो पैसा मार्केट से उठाता है, बैंक से उठाता है, फिर सेम सिचुएशन, फिर पैसा फंसता है। फिर क्या करेगा? घर को गिरवी रखेगा लोन के लिए कि चलो दो करोड़ चार करोड़ और उठा लाते हैं, फिर पैसा फंसेगा। अब जब बिल्कुल थक जाता है तब कहता है कुछ ना कुछ तो लफड़ा है कि मैं वही हूं जब बिजनेस अच्छे से करता था और इस घर में नहीं आया था तो बहुत तरक्की करता था, लेकिन तब याद आता है कि जब से इस घर में आए हैं ना तभी से ये सारी समस्या आई है। लेकिन जब तक वो हमारे यहाँ पहुंचते हैं, जब तक एक vastu कंसल्टेंट, सही vastu कंसल्टेंट तक पहुंचते हैं, तब तक उनका फाइनेंशियल सिस्टम जीरो हो चुका होता है और तब तक वो कर्जे में डूब चुके होते हैं, क्योंकि उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस होता है ना कि मैं बार बार कि और पैसा लगाएंगे तो सक्सेस करेंगे, थोड़ा सा और घट रहा है तो बैंक से ले लेते हैं, जमीन कहीं ले रखा होता है उसको उन्होंने लोन पे लगा दिया होता है, फैक्ट्री के ऊपर कर्ज ले रखे होते हैं, घर के ऊपर कर्ज ले रखे होते हैं, तो ऐसे करके वो एक माया जाल में फंस जाते हैं, एक मंझधार में फंस जाते हैं और सिचुएशन इतनी खराब हो जाती कि आप सोच नहीं सकते। मुझे याद है अभी कुछ ही दिन पहले हम लोग vastu करने के लिए चंडीगढ़ गए थे और बहुत अच्छा बिजनेस, बहुत बढ़िया प्लाईवुड का बिजनेस, लेकिन जैसे agni kon खराब हुआ पैसे फंसने लगे, पैसे अटकने लगे, सब कुछ खत्म हो गया। फैक्ट्री पे भी कर्ज था, फैक्ट्री भी बैंक ने सील कर दिया, घर भी बैंक ने ले लिया। लास्ट में ऑप्शन आया किराए के मकान में जाना पड़ेगा। सोचिए कितना विकट परिस्थिति है, कितना बुरा समस्या आ जाता है कि कहाँ मर्सिडीज कार पे घूमने वाला, कहाँ पचास करोड़ की इंडस्ट्रीज का मालिक, सौ करोड़ की इंडस्ट्री का मालिक, और एक किराए घर में जाना पड़े, कितना टफ सिचुएशन है, कैसे हैंडल करते हैं लोग। इसी में किसी का बुरा ग्रह आ गया, राहु चंद्रमा आ गया या चंद्रमा में राहु आ गया और थोड़ा सा राहु खराब हुआ तो फिर ऐसे ही सिचुएशन में सुसाइड कर लेते हैं। आपने डेली न्यूज़पेपर में देखिए, सुसाइड के केसेस हमेशा मिलेंगे। कौन है वो? लाइफ में किसी न किसी बड़ी समस्या आने की वजह से वो अपने आप को बैलेंस नहीं कर पाते और लास्ट में सुसाइड कर लेते हैं। और कई बार सोसाइटी में, समाज में बहुत सर्वमान्य लोग, बहुत ही फेमस पर्सनालिटी भी ऐसा कदम उठा लेते हैं, जिनके पास कई बार पैसा भी अच्छा होता है फिर भी ऐसा कदम उठाते हैं। उनको ये सोचना चाहिए, उन साधु संतों को देखना चाहिए कि वो पहाड़ों में रह के अपना जीवन कैसे व्यतीत कर रहे हैं। अरे सबसे बुरी स्थिति आएगी, सबसे बुरा कंडीशन आएगा तो क्या करेंगे? हरिद्वार है ना, ऋषिकेश है ना, वहां जाके रहिए। अध्यात्म की शुरुआत वहां शुरू कीजिए, जाके मेडिटेशन कीजिए, सत्संग कीजिए, संतों के साथ जिए। लाइफ के दो स्टेज है, एक है आध्यात्मिक और एक है मैटरलिस्टिक। आपने मैटरलिस्टिक लाइफ में फेल हो गए, बिजनेस में फ्लॉप हो गया, रिलेशनशिप नहीं चला, तो सबसे बड़ा मार्ग अभी बाकी है, वो है अध्यात्म का। हमने एक बुक पढ़ा था, a monk who sold his Ferrari, बहुत अच्छी बुक है, आप भी पढ़ के देखिएगा कि एक व्यक्ति जो काफी बड़े पोस्ट पे होता है वो सारी प्रॉपर्टी सेल करके, मतलब पूरी मैटरलिस्टिक लाइफ को खत्म करके, अपनी फरारी तक को बेच के और इंडिया आता है, हिमालय के तराई में जाता है, ऋषिकेश के आगे बढ़ता है और जाके अध्यात्म में ऐसे लोगों से मिलता है और मेडिटेशन और आध्यात्मिक जीवन व्यतीत करता है। और जब दोबारा जाता है वहां पे तो लोग देख के हैरान हो जाते हैं कि ये तो उम्र इसका बूढ़ा हो जाना चाहिए था, लेकिन जब ये गया था उससे ज्यादा यंग दिख रहा है। तो अध्यात्म का जीवन बाकी है ना, तो फिर सुसाइड करने के लिए सोचना ही क्यों है। agni kon फाइनेंस को जीरो कर देगा अगर vastu दोष होगा, अगर अच्छा है तो फाइनेंस की कभी प्रॉब्लम आने नहीं देगा, आप चाहे जिस भी कंडीशन में हैं। इसको agni kon कहा जाता है। ऑब्वियसली फाइनेंशियल और फिजिकल सेफ्टी, आपका हेल्थ भी अच्छा रहेगा। अग्नि है तो डाइजेशन अच्छा है। कहते हैं शरीर में 90% बीमारी का कारण हमारा पेट है, और अगर घर में अग्नि खराब हो गई तो आपका डाइजेशन के लिए भी अग्नि ही जरूरी है, वहां भी प्रॉब्लम आ जाएगी तो ऑब्वियसली फिजिकल प्रॉब्लम आने लगेगी, हेल्थ संबंधित प्रॉब्लम आने लगेगी। तो फाइनेंशियल एनर्जी को कंट्रोल करता है, आपका शारीरिक एनर्जी को कंट्रोल करता है, हेल्थ को कंट्रोल करता है। फिर अगर agni kon ठीक है तो आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस होता है, जो आपका स्पीच होता है, वो बहुत ही प्रभावशाली होता है, वो बहुत ही प्रभावित करता है लोगों को, क्योंकि सारा का सारा जीवन में जो गेम है वो अच्छे सोच, पॉजिटिव mind और कॉन्फिडेंस का है। अगर आप नेचर से कनेक्ट हो गए, आपका subconscious mind पॉजिटिव है और अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो आप जीवन में जो चाहते हैं वो कर सकते हैं, कहीं कोई रुकावट नहीं आ सकती। वही लोग हार जाते हैं जिनका subconscious mind यानी mind का जो 90% हिस्सा है वो नेगेटिव हो चुका होता है, उनकी हैबिट्स की वजह से, उनके नेगेटिव सोच की वजह से, या उस आसपास में बार बार नेगेटिव बातों को सुन के उनकी जो थॉट्स जो नेगेटिव हो गए होते हैं वो, और उनका कॉन्फिडेंस लेवल जो कम होता है, यही उनकी सबसे बड़ी वजह होती है जीवन में हार की, कि वो कई बार पैसा लगाते रहते हैं सक्सेस नहीं होता, लगाते रहते हैं सक्सेस नहीं होता, जीवन में लगता है कि कुछ सक्सेस ही नहीं मिल रहा है, टैलेंट है, सब कुछ है, कुछ सक्सेस नहीं मिल रहा है। तो आप इसकी गहराई में जाके देखेंगे तो जो अंतर्मन है, जो subconscious mind है, वहां पे जो उनके अंदर जो विचार है, जो वहां जो लिख दी गई है, जो उस subconscious mind के अंदर प्लानिंग कर दी गई है, वो उसी के तरह उनका जीवन चलता है। subconscious mind हमारे लाइफ में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। मैं थोड़ा सा आपको डिटेल बताता हूं subconscious mind के बारे में। आपने समंदर देखा होगा, समंदर की ऐसे लहरें उठ रही हैं और समुंदर के अंदर आपने देखा होगा टाइटेनिक जहाज जिससे टकराया था ना, टाइटेनिक जहाज बर्फ के टुकड़े से टकरा गया था, तो वो जो ऊपर जो टुकड़ा था वो दिख नहीं रहा था, लगा था बहुत छोटा सा टुकड़ा है। तो समुंदर में जो बर्फ के टुकड़े होते हैं वो इसी तरीके से होते हैं, 10% ऊपर और 90% नीचे। अब होता क्या है कि ये हमारा subconscious mind है और ये कॉन्शियस mind है। कॉन्शियस mind 10%, subconscious mind जो है वो 90% है। 10 और 90 का रेशियो है। आप खुद सोचिए कि 10% ज्यादा प्रभावित करेगा या 90%। होता क्या है, हम जो भी चीजें देख रहे हैं ना उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं या कई चीजें सुन रहे हैं या हम अपने आसपास के माहौल से जो प्रभावित हो रहे हैं, वो सारा इस 10% का काम है।
और बार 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 एक ही चीज को करके जब आदत में कन्वर्ट हो जाए तो वो फिर सबकॉन्शियस में ट्रांसफर हो जाता है। जैसे एक शराब पीने वाला शराब पीने के माहौल में रहा, एक बार पी के देखा, दो बार पी के देखा, तीन बार पी के देखा, पांच दिन पिया, छह दिन पिया, तब तक वो दस परसेंट में था। जैसे ही वो रेगुलर लेने लगा उसकी हैबिट में कन्वर्ट हो गया, अब वो आ गया नाइन्टी परसेंट में। और जैसे ही वो नाइन्टी परसेंट में कन्वर्जन हुआ, अब ये काम करना बंद कर दिया, अब ये सारा रोल प्ले करेगा। हमारे जीवन में subconscious mind का ही सारा रोल है। कॉन्शियस माइंड तो बदलता रहता है, सुबह कुछ और, दोपहर में कुछ और, शाम में कुछ और। आप सोचिए कि जब आप गहरी नींद में होते हैं तो क्या सांस लेना बंद कर देते हैं क्या? तो कौन सी वो दिमाग है, कौन सा वो मन है, कौन सा वो माइंड है, कौन सी वो एनर्जी है जो आपको बार बार सांस लेने के लिए याद दिलाती है? वो subconscious mind है, ये कभी नहीं सोता। कई बार आपने गौर किया होगा कि सुबह चार बजे की फ्लाइट है और हमें दो बजे जाग के, एक बजे जाग के एयरपोर्ट जाना है, चलो जल्दी सो लेते हैं, नौ बजे आप सो गए, अलार्म भी लगा लिया कि एक बजे का अलार्म लगा देते हैं, बट आप हैरान हो जाएंगे कि ठीक अलार्म बजने से पांच मिनट पहले आपकी नींद खुल गई ऑटोमेटिक। यानी हमारे माइंड में भी कोई एक अलार्म है जिसको हमने इंफॉर्मेशन दिया सोते समय कि एक बजे हमें जागना है क्योंकि फ्लाइट का टाइम चार बजे का है, जल्दी जाना होगा, तैयार होना है। वो बात यहां चली गई और जब वो यहां चली गई तो subconscious mind 24 आवर जागता है, कभी नहीं सोता। तो जैसे ही अलार्म का टाइम हुआ ना, उससे पहले आपको घंटी बजा दिया, उठ जाओ, टाइम हो गया, एयरपोर्ट जाना है, और आप फटाफट जाग जाते हैं, घड़ी देखते हैं तो ये क्या बारह बज के पचपन मिनट हो रहा है, ठीक जागने वाले हैं। आप मोबाइल को अलार्म ऑफ कर देते हैं कि दोबारा ना बजे और आप तैयार होने चले जाते हैं। ये सारा खेल subconscious mind का है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि subconscious mind जजमेंट नहीं करता, क्या अच्छा है क्या बुरा है इससे इसको कोई लेना देना नहीं। subconscious mind में जो बात डाल देंगे उसी को ये समझता है। कई लोगों के मैंने देखा है, अरे ऐसा कहीं डर लगता है, ऐसा काम ना हो जाए, कहीं मैं नुकसान में ना चला जाऊं, कहीं मेरे साथ बुरा ना हो जाए। अरे subconscious mind ना वर्ड तो सुनता ही नहीं। subconscious mind सिर्फ और सिर्फ हाँ समझता है, यानी ना वर्ड को भूल जाता है वो। कहीं मेरे साथ बुरा ना हो जाए, ना हटा दीजिए तो क्या हो गया, कहीं मेरे साथ बुरा हो जाए तो वैसा ही होगा। गाड़ी पे बैठे हैं, मन में बात आ गई कहीं मेरी एक्सीडेंट ना हो जाए या कहीं गाड़ी में थोड़ी डेंट ना लग जाए, अक्सर डेंट लगेगा क्योंकि ना वर्ड हटा दीजिए।
ये सबके साथ लागू होता है, हमारे साथ भी लागू होता है। जो भी व्यक्ति हैं उनके थॉट्स में ना वर्ड यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितना आप ना वर्ड यूज करते हैं आप उसी चीज को अपने तरफ आकर्षित करते हैं, क्योंकि subconscious mind डायरेक्टली नेचर से कनेक्टेड है। ये प्रिपेयर करता है आने वाली प्लानिंग के लिए। यानी जब आप सुबह से गाड़ी से निकलते हैं और घर में हो गया झगड़ा, पत्नी से बच्चे से कोई बहस हो गई, परिवार में कोई माहौल खराब हो गया, और उस समय आपने कहा यार जाते जाते सुबह सुबह जो है ये दिन खराब हो गया, और ये सोच के आप निकलते हैं कि मेरा दिन खराब हो गया। यानी आपने क्या प्रिपेयर किया? आपने प्रिपेयर कर दिया सुबह सुबह कि आज मेरा दिन खराब हो गया, और जब आप घर से निकलते हैं रास्ते में आप आश्चर्य करेंगे, जैसे ही आप लाल बत्ती के पास पहुंचेंगे उसी समय रेड लाइट हो जाएगा, आपको रुकना पड़ेगा। और जहां आप एक घंटे में पहुंचते थे उस दिन आप डेढ़ घंटे में पहुंचेंगे। ऑफिस के अंदर खराब माहौल मिलेगा, लोग आपसे ठीक से बात नहीं करेंगे, शाम होगा आप घर पे आके बोलेंगे कि सुबह जो माहौल खराब कर दिया था, सुबह जो झगड़ा हुआ था उसकी वजह से मेरा पूरा दिन खराब गया। लेकिन सच्चाई ये है कि उसका कारण वो दिन नहीं था, इसका कारण था आपकी सोच, कि आपने सुबह सोचा कि जब मैं जाऊंगा तो हमारे साथ दिन खराब होगा, हमारे साथ प्रॉब्लम होगी, आज आज का दिन अच्छा नहीं रहने वाला, इसलिए वो नहीं रहा। एक बड़ी अच्छी सी कहानी सुनाता हूं, ओशो की कहानी है। ओशो को तो आप जानते ही होंगे, ऐसे महापुरुष कभी-कभी जन्म लेते हैं धरती पे। ओशो की कहानी तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कि subconscious mind का प्रभाव बॉडी पे किस तरीके से काम करता है। तो बैंक के मैनेजर साहब थे, उनके घर जाके एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने उनकी पत्नी को बताया कि जब ये सुबह जागेंगे ना तो सबसे पहले कौन जाएगा, तो नौकर जाएगा चाय देने के लिए। तो बोले नौकर को बताएं कि जैसे ही जागेंगे बोलना सर आज आपका ना थोड़ा सा चेहरा डल सा लग रहा है, कहीं बीमार तो नहीं है, ऐसा लगता है आपको फीवर है आज। यही बात पत्नी को भी समझा दिया गया। यही बात घर के बाहर जो माली जो गार्डनिंग करता था उसको भी ये बात बता दी गई। फिर ड्राइवर को भी यही बात समझाया गया। रास्ते में जो है वो मैनेजर साहब पान खाने के लिए एक दुकान पे रुकते थे, तो पान वाले के पास गए, पान वाले को भी यही सिखा दिया गया था। बैंक में गार्ड को भी यही सिखा दिया गया था। एक पूरी तरीके से जाल बिछा दी गई थी उनके subconscious mind में चेंजेस लाने के लिए। अब जब सुबह सुबह जागे मैनेजर साहब, तो जो नौकर गया उनके पास, उसने कहा साहब आप थोड़ा बीमार लग रहे हैं, चेहरा बड़ा उतरा उतरा सा है, कहीं फीवर तो नहीं है आपको? तो उनको कुछ था ही नहीं। वो नहीं नहीं कुछ नहीं है, मैं बिल्कुल फिट हूं, तो तुम अपना काम करो जाओ। उठ के गए। पत्नी भी वही सवाल पूछी कि आपका चेहरा बड़ा उतरा उतरा लग रहा है, लगता है आज आप बीमार हैं, थके थके से लग रहे हैं सुबह सुबह।
बोले नहीं नहीं मैं बिल्कुल फिट हूँ, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है। फिर जब वो बाहर निकले तो जो माली था उसने भी यही सवाल कर दिया कि सर आपका चेहरा बड़ा उतरा उतरा सा लग रहा है, आज आपको फीवर है। तो तब तक उनका चेहरा थोड़ा थोड़ा उतर चुका था। एक ही बात को बार बार रिपीट किया गया था, बार बार रियलाइज करवाया गया था उनको कि आप बीमार हैं। और वो बोले हाँ थोड़ा सा सर भारी लग रहा है आज तो, आज थोड़ा सुबह सुबह ऐसा लग रहा है कि कुछ मन ठीक नहीं है। ड्राइवर भी यही सवाल पूछता है कि सर आपका चेहरा बड़ा मुरझाया मुरझाया ऐसा लग रहा है, लगता है फीवर है आपको। उन्होंने बोला हाँ आज थोड़ा सुबह से ही थकान है। गुमटी वाले के पास गए, जो दुकान वाला जो पान बेचता था उन्होंने भी ऐसे ही बोल दिया। गार्ड साहब जब बैंक में गए तो उन्होंने भी यही सवाल पूछ दिया। और दोपहर होते होते मैनेजर साहब का टेम्परेचर 102 डिग्री, यानी इतने लोगों के द्वारा बताई गई बातों की वजह से उनके subconscious mind में एक प्रोग्रामिंग हुई कि आप बीमार हैं, और mind हमारा इतना पावरफुल है कि उनको बीमार कर दिया। और 12 बजते बजते तक उनका टेम्परेचर 102 डिग्री यानी पूरा का पूरा फीवर आ गया। तो आप इसी कहानी से आप समझ सकते हैं कि subconscious mind कितना स्ट्रांग वर्क करता है। और जो हमारी जन्म कुंडली में राहु है ना, वो सबसे पहले subconscious mind को बिगाड़ देता है। शराब पीने की आदत subconscious mind, लाख कोशिश कर दीजिए छोड़ने की, लाख बार समझा दीजिए, डॉक्टर समझा दे, पड़ोसी समझा दे, टीचर समझा दे, सब समझा दे, लेकिन वो शराब नहीं छोड़ता। जब उससे आप पूछेंगे शराब अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है, बोले बहुत बुरी चीज़ है, मैं हमेशा छोड़ना चाहता हूँ लेकिन छोड़ नहीं पाता। क्यों? क्योंकि बात अब सबकॉन्शियस तक पहुंच चुकी है, अब उसकी आदत में कन्वर्ट हो गई है। जब अगर टाइम पीने का अगर उसका छः बजे शाम को है, तो जैसे ही शाम को छः बजेगा subconscious mind जो है वो हिट करना शुरू करेगा, याद दिलाना शुरू करेगा कि कुछ तो मिसिंग है। क्या मिसिंग है? तो वही टाइम मिसिंग हो रहा है, छः बजने वाले हैं, जाके ठेका पे शराब लेके आएगा और फिर शराब पिएगा, और ये डेली करता है और subconscious mind उसको बार बार याद दिलाता है। ये जजमेंट नहीं करता कि शराब पीनी बुरी बात है। subconscious mind की बारे में अगर बातें की जाए तो पूरा का पूरा एक चैप्टर ही निकल जाएगा, बट मैं इतना कहूँगा कि हमेशा अच्छी सोच रखिए, अच्छी बातें कीजिए और बातों में कॉन्फिडेंस रखिए। जैसे मान लीजिए कल सुबह 10 बजे आपकी किसी से मीटिंग है, अब आपने फ़ोन किया, शर्मा जी कल 10 बजे आप आ जाएंगे ना। अब शर्मा जी का अगर 2% भी मन नहीं है ना कि चलो यार कैंसिल कर देंगे, अब आपके भाषा की वजह से, आपके लैंग्वेज की वजह से, आपके बात करने के स्टाइल की वजह से शर्मा जी मना कर देंगे, नहीं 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 कल तो बहुत ज़रूरी काम था सो नहीं आ पाऊंगा।
अब आपने लैंग्वेज चेंज किया, शर्मा जी कल मैं ठीक दस बजे पहुंच जाऊंगा, साहब दस बजे आप मौजूद रहिएगा। अब शर्मा जी का मन फिफ्टी परसेंट नहीं आने का था ना, फिर भी वो ना नहीं बोल पाएंगे क्योंकि आपने बोल दिया शर्मा जी मैं कल दस बजे पहुंच जाऊंगा। यानी अब उनके मन में जो विचार थे ना पचास प्रतिशत कि नहीं जाना है ना, वो भी आपने बातों से हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट कर दिया। अब शर्मा जी ये बोल ही नहीं पाए कि कल मैं कहीं बिजी हूँ। तो हमारी बातों का भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो अपने लैंग्वेज को भी बैलेंस करके और कहाँ पे क्या बोलना है, ये मार्केटिंग स्किल है कि कैसे हमें किसी सामान को सेल करना है, तो सारी चीज़ें हैं। बट अभी हम subconscious mind के बारे में समझें, agni kon के बारे में समझें, क्योंकि agni kon जब खराब होता है तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाता है। वो subconscious mind में कॉन्फिडेंस लेवल वाला चीज़ मिसिंग हो जाता है और कॉन्फिडेंस कम हो जाता है। मनी का फ्लो कम हो जाना, पेट खराब रहना, डायबिटीज़ देना, कैश बिल्कुल जीरो हो जाना, कॉन्फिडेंस लो हो जाना, ब्लड से रिलेटेड कई बार ब्लड प्रेशर से रिलेटेड कई बार प्रॉब्लम आने लगती है, वो होना, ये सारा का सारा रोल क्या है, agni kon का है।